बाबा विश्वनाथ के शहर बनारस में उत्तर से दक्षिण के सभ्यता संस्कृति के समागम के लिए काशी तमिल संगमम का आयोजन हुआ है। सभ्यता संस्कृति के साथ खेल के मैदान में दोनों खिलाड़ियों का अद्भुत संगम शनिवार को वाराणसी के जय नारायण इंटर कॉलेज के मैदान में देखने को मिला। वाराणसी में तमिलनाडु के महाकवि सुब्रमण्यम भारती कप प्रतियोगिता के नाम से दिव्यांग क्रिकेट टूर्नामेंट का आयोजन हुआ। ऑल इंडिया दिव्यांग क्रिकेट एसोसिएशन द्वारा इसका आयोजन हुआ, जिसमें खेल के मैदान में दोनों टीम के खिलाड़ियों ने जमकर चौके छक्के लगाए। दिव्यांग खिलाड़ियों की इस प्रतिभा को देख हर किसी ने तालियाँ बजाकर उनका अभिवादन भी किया।
ऑल इंडिया दिव्यांग क्रिकेट एसोसिएशन द्वारा काशी तमिल संगमम को विस्तार देने हेतु हम लोगों ने इस दिव्यांग टी ट्वेंटी क्रिकेट श्रृंखला का आयोजन किया है। इससे ये संदेश हम लोग देना चाहते हैं कि दो संस्कृतियाँ जो है, उत्तर भारत और दक्षिण भारत की, हम दोनों लोगों को एक साथ एक मंच पर लाना चाह रहे हैं। वहाँ पे सांस्कृतिक सम्मेलन हो रहा है, यहाँ पर खेल का खेल कूद का एक बहुत बड़ा आयोजन किया जा रहा है, जिसके माध्यम से दिव्यांगों को भी मुख्य धारा में जोड़ते हुए हम लोग उत्तर और दक्षिण भारत का एक समन्वय हम लोग स्थापित करना चाहते हैं।
हाँ सर कहाँ से बुलाया गया?
देखिए, टीम जो है दो बनाई गई है, मैच तीन खेले जा रहे हैं टी ट्वेंटी के। एक काशी की टीम है जिसमें उत्तर भारत के प्लेयर्स हैं, जिसमें उत्तराखंड के भी हैं, कुछ बंगाल बंगाल से हैं, Uttar Pradesh से हैं, तथा तमिल जो टीम है तमिल नाम से, वो सिर्फ तमिलनाडु के प्लेयर नहीं, कुछ केरला से भी हैं, कुछ कर्नाटका के भी प्लेयर उसमें, मतलब तमिल तमिलियन से उधर से, इधर से काशी के उत्तर भारतीय लोग हैं।
आयोजक मंडल से जुड़े अजय चौरसिया ने बताया कि इस क्रिकेट टूर्नामेंट में दो दिनों में 20-20 ओवर के तीन मैच खेले जाएँगे। इस क्रिकेट टूर्नामेंट को महाकवि सुब्रमण्यम भारती को समर्पित किया गया है। इस टूर्नामेंट में काशी की टीम में यूपी के अलग अलग जिलों से के दिव्यांग खिलाड़ी शामिल रहे, जबकि तमिल की टीम में तमिलनाडु के साथ दक्षिण भारत के दूसरे राज्य के खिलाड़ी शामिल रहे। दोनों ही टीमों ने टूर्नामेंट के पहले दिन खेल के मैदान में अपनी प्रतिभा दिखाई। बताते चले कि रविवार को इस टूर्नामेंट का फाइनल मैच खेला जाएगा।
एक जो हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी जी की जो एक पहल है, जो हमारा देश है वो बहुत ही संस्कृतियों की विविधताएं हैं, उस विविधताओं में एक संस्कृति को लाने का प्रयास किया जा रहा है। उसमें हम लोग का यह सहयोग है कि क्रिकेट हमारे देश को यूनिटी के लिए और उसको संगठित करने के लिए बहुत ही बड़ा माध्यम है। तो उसमें हम लोग भी अपना अपना एक, एक रोल प्ले कर रहे हैं, जिससे कि ये संस्कृति जो तमिल काशी हो और ही डेवलप और भी अच्छे और बेहतर बन सके। अब देखिए, क्रिकेट इज बहुत ही अनसर्टिनिटी का गेम है भाई, दोनों टीमें ही अपना बेस्ट करना चाहती हैं भाई, जो लास्ट में बेस्ट करेगा वही विनर होगा।
अभी आप लोगों ने पहले मैं खेला है, कैसा लगा खेल के और अभी कितने रन बनाए आप लोगों ने?
हाँ देखिए, खेला तो ग्राउंड बहुत ही अच्छा है, जो विकेट है बैट पे आ रही है, तो जो स्कोर है मतलब कि बहुत अधिक भी नहीं है, लेकिन एक डिफेंस लायक स्कोर है, उसके लिए हम लोग कोशिश करेंगे उसको डिफेंस किया जाए।
हम्म। क्या?